हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। प्रदेश में कोरोना के बाद उन्नीस सौ सत्तावन से चले आ रहे एपिडेमिक डिजीज एक्ट को खत्म करके एक नया महामारी कानून 2020 लागू कर दिया गया है। तो उसी के बारे में इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। उसके पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। अब महामारी से निपटने के लिए सरकार को कई तरह के अधिकार मिल गए हैं। इस बारे में डॉक्टर रघु शर्मा का कहना है कि विधानसभा में राजस्थान एपिडेमिक डिजीज बिल 2020 पारित कर दिया गया है, जिसके तहत धार्मिक स्थलों और कॉलेज जैसे संस्थानों को खोलना या बंद करना, सीमाओं को सील करने का अधिकार भी दिया गया है। साथ ही कानून तोड़ने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का भी प्रावधान किया गया है। यानी कि अब सरकार के पास पहले से कई ज़्यादा पावर्स आ चुकी है। साथ ही अगर कोई कानून तोड़ता है तो उनके खिलाफ सज़ा का प्रावधान भी किया गया है। तो ये कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं वो मैं आप, अभी आपको बताता हूँ। धारा 5 में अब कानून तोड़ने पर दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना आप पे लगाया जा सकता है या फिर 2 साल की सज़ा का भी प्रावधान है। यानी कि अगर कोई कानून तोड़ता है तो दस हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा या फिर उसको 2 साल की सज़ा भी हो सकती है। साथ ही अगर कोई नियम तोड़ेगा तो यह एक संदेह अपराध माना जाएगा और पुलिस को स्व प्रेरणा से अपराध दर्ज करने की भी पावर यहाँ पर इस, अ, प्रावधान के, इस अमेंडमेंट के थ्रू दी गई है। एक और नया प्रावधान जो इसमें जोड़ा गया वो ये है कि हेल्थ वर्क, वर्कर्स पर अब हंग-, हमला करने पर 6 महीने से लेकर 7 साल तक की कैद का भी प्रावधान किया गया है। यानी कि अगर कोई भी व्यक्ति हेल्थ वर्कर्स के ऊपर हमला करता है तो उसको 6 महीने से लेकर 7 साल का सज़ा जो है वो होगी, यानी कि कैद का प्रावधान, जेल हो सकती है। साथ ही ये जो सज़ा होगी ये गैर ज़मानती होगी, यानी कि आपके ऊपर कोई भी ज़मानत के थ्रू आप, आपको बेल नहीं मिलेगी और आप बाहर नहीं आ सकते हैं। एक और नया जो सरकार को छूट दी गई है वो ये है कि सरकार महामारी से निपटने के लिए अब पहले जो था वो एनडीएमए के अंडर में कार्रवाई करती थी। एनडीएमए का मतलब है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। इसके अंडर में सरकार को कार्रवाई कर, करनी पड़ती थी, लेकिन इस अमेंडमेंट के बाद, इस नए, अ, संशोधन कानून के बाद उसको इनके अंडर में काम करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही अगर जिला कलेक्टर को भी बहुत सारे अधिकार यहाँ पर इस एक्ट की या फिर कानून के तहत दिए गए हैं, जिसमें से अगर हम बात करें तो corona, swine flu, plague, scrub typhus, Congo fever जैसी जो महामारियों को लेकर भी जिला कलेक्टर को अधिकार दिए गए हैं। अब ये कौन-कौन से अधिकार जो है वो जिला कलेक्टर को दिए गए हैं, तो इसमें नोटिफिकेशन जारी करना, जांच करना, क्वारंटाइन सेंटर्स को बनाना, इलाके को सील करना, सीएमएचओ के जरिए टीम भेजना, शिविर लगाना, अस्पतालों को अधिकृत करना आदि भी शामिल किए गए हैं। यानी कि इस अमेंडमेंट के थ्रू जिला कलेक्टर को बहुत सारे अधिकार दिए गए हैं। सो ये एक ओवरव्यू था ब्रीफ जो एक नया महामारी कानून 2020 Rajasthan में लागू हो चुका है। इसी तरीके के नए अपडेट्स के लिए Rajasthan के एजुकेशन, Rajasthan से रिलेटेड एजुकेशन और गवर्नमेंट जॉब्स की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching the video.